सो हेलो एन वेलकम यू अल आएम रोईत प्रो महाजन ट्रीडर सो गैस आज हम बात करेगे हैच एप सील के बारे में सो गैस एच एप सील में अगर देखा जाए तो काफी तगड़े स्टॉक उठाया जा रहा है वालिम्स काफी तगड़ा है करोडों की करेदारिय की जा रही है और गैस यहाँ पर हम बात करेंगे एक बड़े टार्गेट की है यहाँ पर HFCL में एक बड़ा target क्या हो सकता है तो guys यहाँ पर upside down momentum तो HFCL में काफी हुए है और काफी तगड़ी गिरावट भी हमें देखने को मली है और उच्छाल भी हमें देखने को मली है जैसे market अगर देखो तो कल काफी जादा गिर गया था और आज बिल्कुल इसमें recovery चल रही है तो guys यहाँ पर HFCL में जो beginners हैं उनके लिए सही stock है तो देखेंगे क्या अगर आप खरीदने की सोच रहे हो तो वीडियो देखो पूरा समझ चाओगे guys तो guys आज बात करेगे HFCL के बारे में तो काफी कुछ बाते होगी तो वीडियो को end तक देखना और guys अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please चैनल को सब्सक्राइब कर देना for shares के updates के लिए shares के latest ने उसके लिए तो वीडियो को करता है start तो guys बात करेंगे HFCL Ltd के बारे में HFCL Ltd काफी नाम चलता है stock का और बिल्कुल अब देखा जाए तो यहाँ पर कितना stock बढ़ गया है 69.85 रुपे पे stock कर रहा है trade और देखा जाए तो 4 रुपे तक की एक बड़त हमें देखने को मिल रही है 6.26% के हिज़ाब से stock में तेजी यहाँ पर बनी हुई है बिल्कुल यहाँ पर तेजी का माहूल बना हुआ है और किस वज़ा से क्या इसमें volume है और हम देखेंगे और chart को अगर आप देखोंगे काफी प्यारे chart बन रहे हैं और इसके इस particular level पर invest करना चाहिए और भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो guys chart पर चलते हैं और यहाँ पर अगर देखा जाए तो HFCL में मैं पहले भी कई बार बोल चुका हूँ investment के लिए और कई लोगों ने यहाँ पर invest किया भी था मैंने एक बार 70 रुपे के आसपास मैंने बोला था खरीदारी करने के लिए और मैंने 50 रुपे भी खरीदारी करने के लिए बोला था मैंने उससे भी नीचे मैंने खरीदारी करने के लिए बोला था और जिन जिन लोगों ने खरीदारी कियोंगी अच्छे return कमाए होंगे क्योंकि हमारे target सची हुए थे सूर्व बेज तक कि स्टॉक गया गया था और हमारा target तो 90 गया था बट उससे भी बड़े-बड़े target हमने अच्छीव करा कि दिये गए तो यहाँ पर actual में हुआ क्या था हमारा simple सा logic था कि HFCL में एक आपर अगर देखो तो upside down momentum थे resistance शो कर रहा था symmetrical जीसा कुछ pattern बन रहा था और देखा जाए तो upside down momentum थे और breakout मिला था retaste किया था मैंने तब ही बोल दिया था जब इसने retracement किया और मैंने बोला था कि clearly guys यहाँ पर उसे stock में बड़ा तैर्य वाली और बिलकुल एक jump लगया 100 रुपे के असपा स्टॉक गया भी और उसके बाद क्या हुआ उसके बाद continuously गिरा उट आई market डाउन था काफी कुछ चीजे थी guys जिसके वज़े से stock में भी गिरा उट ही बट मेरा पहले ही था कि इस particular level पर support लेंगा यही कई भई आसपा सबोट लेके उपर की और जाने कुछ इश करेगा और बिलकुल वही हो रहा है guys और आज बिलकुल तगड़े returns के साथ है उपर की और जा रहा है देखा जाए तो simple सा logic था और यहाँ पर भी मैंने buy करने के लिए बोला था क्योंकि हमारे पास भी एक plan था है यहाँ और बिलकुल breakout के बाद तगड़ा stock गया था उपर की और यहाँ पर मैंने बोला था लगबग 30 रुपे के लगबग खरीदारी करने के लिए और 30 रुपे पर जिस जिन लोगों ने खरीदा होगा बिलकुल यहाँ पर उनका पेसा हाँ पर बिलकुल almost double हुआ ही है और एक high के बाद stock नीचा है और यहाँ पर भी rate test करके उपर गया फिर sideways momentum बना के उपर जा रहा था फिर एक sudden gear out है यहाँ पर मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि यह important level पर support लेने कुशिश कर रहा है यहाँ से stock support लेके उपर की और जाने की फूरी यहाँ पर possibility से आपर दिखाई दे रही है और ऐसा ही अगर चलता रहा तो यहीं नहीं बोल रहा हूँ है क्योंकि बड़े time frame पर भी हमें बड़ा break out मिला था यहाँ पर अगर देखा जाए यहाँ पर rejection लेके stock में बड़ी गिरा उटाई थी फिर rejection लेके गिरा उटाई फिर rejection लिया फिर continuously गिरा उटाई फिर अचानक sudden ही इसमें बड़ा यहाँ पर मोमेंटम हमें देखने को मिला है stock बिल्कुल पचास रुपे के लेवल को तोड़ कर कहा पर गया है आप सभी देगी सकते हो और बिल्कुल गैस यहाँ पर returns दिये है stock ने और बड़त भी है पाच दिन के टाइम प्रेम पर अगर देखा जाए छे रुपे 0.05 पेसे तक stock अल्रेडी गिरा हुआ है 8.19% के हिजाब से गिरावट है एक महीने में 13 रुपे 95 पेसे तक की गिरावट है 17.05 प्रतिशत के हिजाब से और 6 महीने के अगर बात कर लो तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2 रुपे 95 पेसे तक बड़त हमें देखने को मिल रही है 4.55% के हिजाब से stock में एक तेज़ी का माहूल है वही अगर देखे गाइस market cap stock का क्या है तो market cap यहाँ पर 9.34,000 करोर के असपास का market cap है और market cap के हिसाब से तो clearly पता चल जाता है कि एक mid cap stock की category में आने वाला share है और अगर बात कर ले इसके P ratio की 26.66 का P ratio और dividend की बात करो 0.22 का dividend भी है और वही गाइस आज की अगर बात कर ले तो 67.20 पे stock open हुआ high 70.40 का लगा है और already guys यहाँ पर यह मान लीजे कि पर सरकीट के सेनारियों यहाँ पर बनते ने जरा रहे और बिल्कूल यहाँ पर खरीदारी है strong तरीके से और 67.20 का ही low भी है so 52X के high की बात करो तो 101.35 पेसे का high है 20.30 रुपे तक का low भी आपको देखने को मिल जाएगा resistance की अगर बात कर ले 69.70 पेसे का first resistance level है second है 91.68 पेसे का और third है 94.07 पेसे का support level की बात कर ले तो support level में 61.47 पेसे का first support level है second है 97.08 पेसे का और third है 55.17 पेसे का वही अगर बात कर ले इसके price performance की तो price performance में 1 week का 10.55 परसेंट तक माइनस में है 1 month का 17.05 परसेंट माइनस में है 3 months का 11.77 परसेंट माइनस में और यहाप यह वर यह रोण हाप का 13.90 परसेंट माइनस में तो कही न कहीं रिकवरी करने की कोशिश रहेगी और यहापर 3 years का भी plus में ही है 127.68% प्लस में दिखाए देगा 214.12% प्लस में दिखाए देदेगा वही गर बात कर ले यहाँ पर इसके वॉल्यूम्स की तो वॉल्यूम्स पर 1 करोड के आसपास का ट्रेड वेल्यू करोडों में शेयर्स को उठाया जा रहा है और वही गर बात कर ले 27 लेक का कॉमिनेंट डिलियूरी देखने को मिलेगा वही वन मन्त के आवरेज का देख ले तो यहाँ पर 1 करोड के आसपास का ट्रेड वेल्यू और 41 लेक का कॉमिनेंट डिलियूरी देखने को मिल रहा है trade value और combine and delivery हमने देख लिया अब बात कर ले community sentiments के आकड़ों की तो community sentiments के आकड़ों में 78% जो लोग है वो buy करने के लिए कह रहे हैं और 17% जो लोग है sell करने के लिए कह रहे हैं और 5% लोग के ओर से अभी भी कहा जा रहा है hold करने के लिए तो अगर revenue देखे अच्छे बड़े है ने profit हापर consistent तरीके से बड़ा है आप देख सकते दो से 46 करोड था 2017 से 2022 तक 2021 तक काफी अच्छे तरीके से बड़े है shareholding pattern में 39.23% की holding promoters की है FI की है 7.19 DI की है 1.44% public है 51.97% की holding के साथ orders की बात कर लो तो 0.17% की holding orders की है तो guys HFCL में काफी कुछ चीज़े थी important चीज़े जो हमने आपके साथ discuss की है I hope video आपको अच्छा लगा हो तो video को like करो guys channel को subscribe करो thank you